Hello everyone, myself Rajan. और गाइज आज इस लेक्चर में हम लोग Exercise :8.1 के क्वेश्चन 2 को देखने वाले हैं। तो let's see. तो question is in the given figure, given figure में find tan P minus cot R, tan P minus cot R find करना है। तो यहाँ पे गिवन फिगर क्या है, दिस इज गिवन फिगर, जो कि एक राइट एंगल ट्रायंगल है, राइट। और इस गिवन फिगर में यदि हम एंगल क्यू की बात करें तो this is right angle, okay. और we know कि राइट एंगल किसी भी ट्रायंगल के राइट एंगल का जो फ्रंट साइड होता है, दिस साइड, वो हाइपोटेनियस के नाम से जाना जाता है, जो कि गिवन है, राइट। पी आर जो कि गिवन है 13 सेंटीमीटर। और इस ट्रायंगल में एक और साइड जो पी क्यू है वो गिवन है कितने, 12 सेंटीमीटर। तो हमें फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है tan P minus cot R, right. तो जैसा कि हमें पता है टेन पी इक्वल टू होता है परपेंडिकुलर बाय बेस, और कोट आर इक्वल टू हो जाता है बेस बाय परपेंडिकुलर। तो ये दोनों टर्म्स को फाइंड करने के लिए हमें बेसिकली परपेंडिकुलर और बेस की ज़रूरत पड़ेगा। As you can see here, यहाँ पे हमें पी क्यू और क्यू आर की ज़रूरत पड़ेगा। दैट्स वाई हम सबसे पहले क्यू आर को फाइंड कर लेते हैं। तो by Pythagoras theorem, Pythagoras theorem के अनुसार हम जानते हैं कि हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल टू हो जाता है परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। तो by Pythagoras theorem P R square, this side P R square equal to हो जाएगा परपेंडिकुलर का square, it means this side P Q का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर मीन्स क्यू आर का स्क्वायर, राइट। अब यहाँ पे हम वैल्यू पुट कर देंगे। तो as you can see here, यहाँ पे P R equal to given है 13 सेंटीमीटर, तो हम मैंने पुट कर दिया 13 centimetre and equal to P Q जो गिवन है 12 सेंटीमीटर, तो पी क्यू के जगह 12 सेंटीमीटर हमने पुट कर दिया plus Q R square, right. अब थर्टीन सेंटीमीटर, 13 सेंटीमीटर का स्क्वायर का स्क्वायर हो जाता है 169, राइट, इक्वल टू हो जाएगा 12, 12 का स्क्वायर हो जाता है 144 plus Q R square, right. अब Q R square equal to क्या हो जाएगा, ये जो 144 है वो इक्वल टू के इधर आ जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, राइट। किसी भी टर्म को यदि इक्वल टू के अगल और बगल it means exchange किया जाता है तो उसके साइन में चेंजेज आ जाते हैं। तो that's why यहाँ पे हम 169 माइनस 144 करेंगे, राइट। अब यहाँ पे Q R square equal to क्या हो जाएगा, जब ये दोनों नंबर्स को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें 25 फाइंड होगा। अब since Q R equal to twenty five हुआ तो Q sorry Q R square equal to हो जाता है 25, तो क्यू आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, अंडर रूट 25। जैसा कि हमें पता है यदि कोई नंबर, राइट, यदि एक्स कोई यदि कोई एक्स नंबर है, वेरिएबल है, एक्स स्क्वायर इक्वल टू यदि ए है, राइट, तो हम x equal to plus minus under root a लिखेंगे, ओके। तो इसी पे बेस्ड है। तो यहाँ पे Q R square equal to क्या है, 25, तो क्यू आर इक्वल टू हो जाएगा अंडर रूट 25, राइट, और क्यू आर इक्वल टू हो जाएगा 5 सेंटीमीटर। तो हम लोगों ने यहाँ पे क्यू आर, हम लोगों ने यहाँ पे this side, इस साइड को फाइंड कर लिया है, ओके। अब हमें फाइंड क्या करना है क्वेश्चन में, उस पर जंप करते हैं। तो जैसा कि हम लोगों ने देखना कि हमें फाइंड क्या करना है, tan P minus cot R. तो सबसे पहले हम टेन पी फाइंड करते हैं। तो we know कि टेन थीटा इक्वल टू होता है परपेंडिकुलर बाय बेस। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले किस एंगल की बात की जा रही है, तो यहाँ पे एंगल पी की बात की जा रही है, तो this angle, तो इस एंगल के लिए जो इसके फ्रंट साइड में जो साइड होता है वो क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर, और इस एंगल के जो एडजेसेंट साइड होता है वो क्या हो जाएगा, बेस, राइट। तो यहाँ पे देखते हैं tan P, tan P equal to हो जाता है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, राइट। अब परपेंडिकुलर क्या है, this side Q R, तो परपेंडिकुलर के जगह क्यू आर पुट करेंगे, राइट। एंड बेस क्या है, बेस इक्वल टू हो जाएगा पी क्यू, राइट, तो बेस की जगह पी क्यू पुट करेंगे। अब हम यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे, क्यू आर, क्यू आर का वैल्यू हम लोगों ने कितना फाइंड किया, 5 फाइंड किया, तो क्यू आर के जगह 5 पुट कर देंगे। And P Q, P Q का वैल्यू कितना दिया हुआ गिवन क्या है, 12 सेंटीमीटर, तो पी क्यू के जगह 12 सेंटीमीटर पुट कर देंगे। इस प्रकार हम लोगों ने tan P, tan P equal to find कर लिया है फाइव बाई ट्वेल्व। ठीक उसी प्रकार हम लोग फाइंड करेंगे कोट are, कोट are तो सबसे पहले कोट आर एंगल के एंगल की बात की, किस एंगल की बात की जा रही है, कोट आर में एंगल आर की बात की जा रही है। तो यहाँ पे देखते हैं एंगल आर, इस एंगल, इस एंगल, तो इस एंगल का जो अपोजिट साइड होता है वो हो जाएगा परपेंडिकुलर, और इस साइड का जो एडजेसेंट साइड हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, बेस, राइट। तो यहाँ पे जैसे कि हमें पता है कि कोट थीटा इक्वल टू हो जाता है बेस बाय परपेंडिकुलर। तो बेस यहाँ पे क्या है, as you can see here इस पिक्चर में आप देख सकते हो बेस यहाँ पे हो जाएगा ये, राइट। इस एंगल की बात की जा रही है तो बेस हो जाएगा ये, it means base की जगह क्यू आर पुट कर देंगे एंड परपेंडिकुलर के जगह पी क्यू पुट कर देंगे, राइट। अब यहाँ पे वैल्यू को पुट कर देंगे, पी क्यू के जगह Q R, sorry Q R के जगह क्यू आर का वैल्यू पुट करेंगे, जैसा कि हम लोगों ने फाइंड किया फाइव, तो फाइव एंड पी क्यू के जगह दिस साइड पी क्यू के जगह पी क्यू का वैल्यू पुट कर देंगे ट्वेल्व सेंटीमीटर। इस प्रकार हमने फाइंड कर लिया cot R equal to five by twelve, right. अब हमें फाइंड क्या, अब हमें एक्चुअल में हमें फाइंड क्या करना है, तो एक्चुअल में हमें फाइंड करना है tan P minus cot R, right. तो यहाँ पे tan P minus cot R लिख देंगे और दोनों का वैल्यू हम लोगों ने अभी फाइंड किया है दिस एंड दिस, तो हम यहाँ पे पुट कर देंगे, राइट। एंड यहाँ पे five by twelve minus five by twelve cancel हो जाएगा और बचेगा क्या, आंसर जीरो, राइट। तो इस प्रकार से हम लोगों ने इस क्वेश्चन को देखा। Thank you.